नमस्कार आप सभी को। आज के इस सेशन में कई सारे स्टूडेंट्स की जो समस्या है वो बहुत पुरानी समस्या है कि क्वाड्रेटिक में रूट्स को factorise कैसे करें जल्दी, जब बड़े बड़े कोफिशिएंट दिए जाते हैं, उस समस्या का समाधान निकालने वाले हैं, राइट। तो अगर आपको कुछ सीखना है यहाँ पर और इस टेक्निक को पूरी तरीके से समझना है तो वीडियो को पूरा जरूर देखिए। देखो, जैसे कि एक इक्वेशन है x square minus forty nine x plus six hundred बराबर जीरो, है ना। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर देखा, आपको ये चीज पता होनी चाहिए कि ये जो पार्ट होता है ना वो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स होता है और ये होता है सम ऑफ रूट्स, राइट। ये दोनों रूट्स का प्रोडक्ट, क्वाड्रेटिक के दो रूट्स हैं, दोनों का प्रोडक्ट ये है और दोनों का सम ये है, राइट। अब आप ये सोचो कि दोनों रूट्स का सम एक ऑड नंबर है। ये कैसा नंबर है? एक ऑड नंबर है, राइट। ऑड नंबर कब बनता है? जब एक इवन नंबर हो और एक ऑड नंबर हो। भाई जब मैं सम की बात करूंगा और सम अगर मुझे ऑड दिखाई दे रहा है तो एक नंबर इवन रखूंगा दूसरे को ऑड रखूंगा, तभी तो सम ऑड आएगा, यस, राइट। तो यहां पर जितने भी टू के फैक्टर्स हैं सबको मुझे एक साइड रखना पड़ेगा। भाई मुझे इसको दो पार्ट्स में ब्रेक करना है, है ना। आप ऐसे सोचिए कि अगर दो पार्ट्स में आपको ब्रेक करना है, अगर आपने एक टू इधर रख दिया एक टू इधर रख दिया तो दोनों नंबर इवन हो जाएंगे और दो इवन नंबर्स का सम तो ऑड आ ही नहीं सकता ना। तो सबसे पहला क्लू आपको ये सोचना है कि सारे के सारे जो टू की पावर्स हैं वो सबको एक साथ मुझे रखना पड़ेगा। अब मुझे बताओ बताओ कि ये टू की कौन सी पावर का फैक्टर है हाईएस्ट, तो इसमें टू की हाईएस्ट पावर कितनी छिपी हुई है? दो, चार, आठ, सोलह। सोलह से तो नहीं कटेगा, आठ से कट जाएगा, राइट। तो मैंने आठ को अलग निकाला सबसे पहले, एट निकाला यहाँ से बाहर, एट से डिवाइड किया, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, एट फाइव ज़ा फोर्टी, एट इंटू सेवेंटी फाइव। अब मुझे इस एट से छेड़छाड़ नहीं करनी, मतलब इसको फर्दर मुझे factorise नहीं करना, two into two into two और उसमें समय बर्बाद नहीं करना कि मैं, क्योंकि मुझे इन सबको एक साथ रखना है, क्योंकि दूसरे नंबर को मुझे ऑड ही रखना है, राइट। इसको मैं ब्रेक कर सकता हूँ तीन इंटू पांच पंद्रह, पंद्रह इंटू पांच पचहत्तर, राइट। अब बस मैं ये सोच लूँ कि फोर्टी नाइन कैसे आएगा, तो आठ के साथ तीन दे दो और पांच इंटू पांच पच्चीस रख लो, तो चौबीस हो गया और ये पच्चीस हो गया, है ना। हमें माइनस फोर्टी नाइन चाहिए तो माइनस माइनस लगा दिए दोनों में, राइट। और रूट्स निकालने हैं तो हम जो भी यहाँ पर फैक्टर आ रहे हैं उनके साइन चेंज कर देंगे, यानी चौबीस और पच्चीस, है ना। आपको पता भी होना चाहिए कि जब यहाँ माइनस साइन हो यहाँ प्लस साइन होता है तो जो इक्वेशन के रूट्स हैं वो हमेशा पॉजिटिव होते हैं, provided that this coefficient is positive, right. ये इवन ऑड वाला कॉन्सेप्ट हुआ। इसको मैं एक और सवाल में अप्लाई करता हूँ, फिर आगे बढ़ेंगे। जैसे एक और ये सवाल देखो, यहाँ पर ये जो नंबर है ये हमें कैसा दिखाई दे रहा है? ऑड नंबर दिखाई दे रहा है, मतलब टू की सारी पावर्स को मुझे एक साथ रखना है, राइट। अब आप ये सोचो कि टू की कौन सी पावर इसमें छिपी हुई है, ये दो का तो है ही, चार का भी मल्टीपल है, आठ का मल्टीपल है, बिल्कुल है, सोलह का मल्टीपल है, यस, सोलह से कट जाएगा। पहले सोलह से factorise करता हूं मैं इसको, सोलह, सोलह इंटू एक सोलह, जीरो, सोलह इंटू पाँच अस्सी, सोलह इंटू एक सौ पाँच, मतलब टू की सारी पावर मैंने एक तरफ रख ली और इसको फर्दर मुझे डिस्ट्रीब्यूट करने की जरूरत नहीं है बिकॉज मुझे एक ऑड नंबर चाहिए। तो इवन को एक तरफ रखना पड़ेगा, ऑड को दूसरी तरफ। तो आप ये देखो, बस इसको factorise करना है, तीन इंटू पाँच पंद्रह, पंद्रह इंटू सात एक सौ पाँच। अब मुझे क्या चाहिए यहाँ पर, एक सौ एक चाहिए। एक सौ एक कैसे बनेगा, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है। सोलह इंटू पाँच अस्सी हो गया, सात इंटू तीन इक्कीस हो गया, तो अस्सी और इक्कीस है ना। यहाँ पर प्लस साइन है, यहाँ भी प्लस साइन है, दोनों रूट्स क्या हो जाएंगे, नेगेटिव। अगर यहाँ माइनस यहाँ प्लस होता है तो दोनों रूट पॉजिटिव होते हैं, अगर ये प्लस प्लस होता है तो दोनों रूट नेगेटिव होते हैं। खत्म कहानी। नेक्स्ट देखिए, अच्छा अब आगे बढ़ते हैं, कुछ अलग डिफरेंट। ये नंबर अगर मैं ध्यान से देखूं तो वैसे तो इवन ऑड वाला कॉन्सेप्ट हम यहां भी लगा सकते हैं, राइट। इवन ऑड वाले कॉन्सेप्ट से भी कर सकते हैं हम इसको, है ना, कि हमें दिखाई दे रहा है कि नंबर आठ का मल्टीपल है, राइट। आठ को मैं एक तरफ ले लेता हूं, बाकी रिमेनिंग नंबर को दो पार्ट्स में ब्रेक कर दूंगा ताकि 93 आ जाए। दूसरा कॉन्सेप्ट क्या है यहाँ पर ये भी समझो, वो भी काफी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। 93 अगर मैं ध्यान से देखूं तो ये जो नंबर है ना वो तीन और इकतीस दोनों का मल्टीपल है, तीन इंटू इकतीस। अच्छा, दोनों रूट्स के सम में ये क्या है, दोनों रूट्स का सम है ना 93। क्वाड्रेटिक के जो भी दोनों रूट्स होंगे उन दोनों का सम है 93, राइट। अब सम जो है तीन का मल्टीपल है, तो there are very high chances कि दोनों रूट तीन के मल्टीपल हों, बिकॉज एक तीन के मल्टीपल में दूसरा का तीन का मल्टीपल में ऐड करूंगा तभी तो सम तीन का मल्टीपल आएगा, यानी दोनों रूट तीन के मल्टीपल होने चाहिए। इकतीस के भी हो सकते हैं, पर जो प्रोडक्ट है वो तो इकतीस का मल्टीपल नहीं है ना, दो सौ सोलह इकतीस की टेबल में कहाँ आता है, नहीं आता। तो जब प्रोडक्ट ही इकतीस का मल्टीपल नहीं है तो दोनों रूट इकतीस के मल्टीपल कैसे हो सकते हैं, है ना। तो उसको तो भूल जाओ, सिंपल नंबर को पकड़ो हमेशा। तो सिंपल नंबर यहाँ पर तीन है, ये नंबर तीन का मल्टीपल भी है। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले ये देखा कि सम तीन का मल्टीपल है, तो there are very high chances कि दोनों जो है, दोनों रूट तीन के मल्टीपल हो, यहां भी तीन हो यहां भी तीन हो, three into something three into something. सबसे पहले मैंने इसको ऐसे लिख दिया, राइट। जब थ्री और थ्री बाहर निकाल लिया मतलब नाइन बाहर निकल गया, और जब नाइन बाहर निकल गया तो two one six zero upon nine कितना बचा, नौ इंटू दो अठारह, नौ इंटू चार छत्तीस, दो सौ चालीस बचा, राइट। और यहां से भी मैं तीन बाहर निकाल देता हूं तो नाइनटी थ्री अपॉन थ्री यानी थर्टी वन बचेगा। बस मुझे करना क्या है कि दो सौ चालीस को दो ऐसे पार्ट्स में ब्रेक करना है जिनका सम थर्टी वन आ जाए। मैंने तीन तीन को बाहर निकाल दिया, इसमें से भी तीन बाहर निकाल दिया तो इकतीस बचा, यहाँ दो सौ चालीस बचा नौ से डिवाइड करने पर। दो सौ चालीस को ऐसे दो पार्ट्स में डिवाइड कर दो ताकि सम थर्टी वन आ जाए। अब देखो थर्टी वन तो एक ऑड नंबर है, तो वही इवन ऑड वाला लगा दो। थर्टी वन एक ऑड नंबर है तो जितने भी मतलब इवन नंबर है उनको एक साथ रखना है, तो आई थिंक ये सोलह का मल्टीपल है, सोलह को मैंने अलग रखा तो सोलह इंटू सोलह, सोलह इंटू पांच अस्सी, बस। तो सोलह और पंद्रह का सम इकतीस ही तो है, सोलह और पंद्रह का सम इकतीस है, सोलह यहाँ रख दिया, पंद्रह यहाँ रख दिया, राइट। यहाँ माइनस प्लस है मतलब दोनों रूट पॉजिटिव ही आएंगे, तो एक रूट है अड़तालीस और एक रूट है पैंतालीस, खत्म।
है ना। बड़े बड़े कोफिशिएंट को ऐसे डिवाइड करके हम आसान मतलब सिंपल कोफिशिएंट में कन्वर्ट कर सकते हैं। और देखो जैसे कि ये नंबर है, मुझे दिखाई दे रहा है कि यहाँ 135 है, यहाँ 4500 है। 135 और 4500 दोनों किसके मल्टीपल है? 15 की टेबल में आते हैं ना, 15 की टेबल में 135 भी आता है, 45 भी आता है, राइट। तो मैं एक काम करता हूँ, 15 बाहर निकालता हूँ यहाँ से, है ना। तो अगर मैं यहाँ से 15 बाहर निकालूं तो लेट सपोज 15, 15 यहाँ भी निकाला, यहाँ भी निकाला, राइट, यस। अब 15 जब मैंने बाहर निकाला तो यहां से भी 15 बाहर निकाल दो, तो 15 से उसको डिवाइड करेंगे कितना बचेगा, 9। अच्छा 15 15 यानी 225 यहां से बाहर निकाल दिया तो 225 का ही डबल है ना, 450, तो 225 से डिवाइड करोगे तो यहाँ कितना बचेगा, 20। अब 20 को ऐसे दो पार्ट्स में ब्रेक करना है ताकि सम आ जाए 9, तो 4 इंटू पांच कर देंगे, यस। 4 प्लस 5 सम जो है 9 है और 4 इंटू पांच क्या है, 20 है टोटल प्रोडक्ट। तो 4 को यहाँ दे दो, 5 को यहाँ दे दो, यहाँ माइनस प्लस साइन है मतलब दोनों रूट पॉजिटिव होंगे, एक रूट 60 होगा, एक रूट 75 होगा, खत्म कहानी। ये मेरा आंसर हो गया, यस। चलिए और देखो अगला, x square minus two thirty x plus one three two zero zero. आपको क्लियर क्लियर दिखाई दे रहा है कि ये नंबर टेन का मल्टीपल है और यहां से भी दोनों दो टेन के मल्टीपल मुझे दिख रहे हैं। तो मैंने एक काम किया, टेन टेन दोनों में से निकाल दिया है। भाई दोनों नंबर टेन के मल्टीपल होंगे तभी तो सम टेन का मल्टीपल आएगा, राइट, तो जाहिर सी बात है। टेन टेन बाहर निकाल दिया मतलब हंड्रेड बाहर निकाल दिया तो यहाँ बचा एक सौ बत्तीस, और यहां से भी टेन बाहर निकाल दो तो यहाँ बचेगा तेईस। मतलब ऐसे दो नंबर चाहिए जिनका प्रोडक्ट एक सौ बत्तीस हो और सम तेईस हो। तो इसको factorise करेंगे, ग्यारह इंटू बारह लिख सकते हैं इसको तो, और ग्यारह बारह का सम तेईस भी है तो ग्यारह यहाँ दे दिया, बारह यहाँ दे दिया। माइनस प्लस है मतलब दोनों रूट पॉजिटिव होंगे, एक रूट एक सौ दस हो गया, एक एक सौ बीस हो गया, खत्म कहानी, ये आंसर डन। चलिए और देखिए, अच्छा इस सवाल में अक्सर बच्चे जो है गलती करते हैं, है ना। ये बड़े कोफिशिएंट तो नहीं है लेकिन यहाँ पर गलती बहुत करते हैं। क्या करते हैं वो, सिंपल भूल जाते हैं साइन क्या है। सिंपल ये देखते हैं कि सर यहाँ उनतीस आ रहा है तो इसको चौदह इंटू पंद्रह लिख देते हैं, चौदह पंद्रह का सम, चौदह पंद्रह का प्रोडक्ट दो सौ दस है, सम उनतीस है, पर चौदह पंद्रह इसका गलत आंसर है, राइट। आपने ये नहीं देखा कि यहाँ नेगेटिव साइन है, राइट। तो चौदह और पंद्रह के ऑपोजिट साइन अगर मैं रखूंगा, लेट सपोज आप माइनस पंद्रह प्लस चौदह अगर रखोगे तो भी सम सिर्फ माइनस वन बनेगा, हमें तो ये माइनस ट्वेंटी वन बनाना है ना। तो चौदह पंद्रह इसका गलत आंसर है। हमें करना क्या है, देखो सबसे पहले एक काम करते हैं, टू इंटू क्या लिख सकते हैं इसको, two into one zero five, one zero five को हम लिख सकते हैं तीन इंटू पांच पंद्रह, पंद्रह इंटू सात एक सौ पांच, राइट। अब अगर मैं इनको कंबाइन करूंगा इन दोनों को तो ये पैंतीस बनेगा और ये छह बनेगा, और ऑपोजिट साइन लेने पर भी सम जो है माइनस ट्वेंटी नाइन बन जाएगा। माइनस थर्टी फाइव और प्लस सिक्स का सम क्या है, माइनस ट्वेंटी नाइन, और प्रोडक्ट भी इनका नेगेटिव है। तो ये है इसके सही रूट्स, यानी कि माइनस सिक्स, इनके साइन चेंज करो, माइनस सिक्स और प्लस थर्टी फाइव, राइट। तो इस वाले सवाल में भी कभी गलती मत करना, राइट।
सिर्फ और सिर्फ एक सवाल आपके लिए होमवर्क है, आप आइडेंटिफाई कीजिए कि ये नंबर किसका मल्टीपल है और ये किसका मल्टीपल है, राइट। और सेम टेक्निक जो मैंने मल्टीपल वाली लगाई उससे इसको सॉल्व करो और कमेंट करके इसके रूट्स मुझे बताओ, राइट। उम्मीद करता हूँ ये टेक्निक आपके लिए हेल्पफुल रहेगी एग्जाम में, बड़े-बड़े जो फैक्टर्स हैं उनको factorise करने में, राइट। और अगर आपको ये टेक्निक पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.